कोरोना वायरस के बढ़ते संक्रमण के बीच vaccine को सबसे बड़ा हथियार माना जा रहा है और अब देश में दो साल से 18 साल के बच्चे को vaccine लगाए जाने की अनुमति मिल चुकी है। भारत बायोटेक ने सितंबर में बच्चों पर vaccine के ट्रायल पूरे किए थे और डाटा सबमिट भी किया था। DGCI ने आंकलन के बाद कंपनी से एडमिशन डाटा मांगा था, जो शनिवार को सबमिट कर दिया गया था। कल भी इसे लेकर सब्जेक्ट एक्सपर्ट कंपनी यानी एसईसी की मीटिंग हुई थी। सूत्रों के मुताबिक आज की मीटिंग में दो से 18 वर्ष के बच्चों में कोवैक्सीन लगाए जाने की अनुमति मिल चुकी है। ऐसे और वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।